नमस्कार दोस्तों, संत्रा खाने में जितना स्वाधिष्ट होता है, उसी प्रकारिया सेहत के लिए काफी लापकारी होता है अगर आप संत्रे का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर को विटामीन अ प्राप्ट हो जाता है जो कि आपके आपकों कलिए काफी फाइदे मंद है ऐसे में अगर आपके आँखों से आसू आते हैं या फिर आपकी आँखे जल्दी ठक जाती हैं और इसी कारणवस आपकी आँखे दर्द करने लगती हैं तो ऐसे में आपको संत्रे का सेवन अवश्य करना चाहिए इसके अलावा अगर आप संत्रे का सेवन करते हैं ऐसे में अगर वे लोग संत्रा का सिवन करते हैं तो इससे उन्हें पोटासियम और मैगनीजियम जैसे तत्व प्राप्थ हो जाते हैं जो कि उनके ब्लड प्रेशर को नियंतरित रखने में उनकी मदद करते हैं इसके अलावा दोस्तों अगर आप ज़्यादा थकान महसूस करते हैं या फिर ज़्यादा काम करके आप थक चुके हैं तो ऐसे में आप संत्रे के जूस का सिवन जरूर करें क्योंकि इससे आपको भरपूर उर्जा मिलेगी और आप अपने आपको तरुताजा भी महसूस कर प बजय को मजबूत करने का काम करते हैं इसके अलावा दोस्तों संत्रा फाइबर जैसे पोशकतत T divorce से भरपूर होता है जो कि आपका मुटापा कम करने में आपकी साहता करता है इसके अलावा समें कैलचन की मात्रा काफी कम होती है ऐससे में यहाफ के वजन को नियंत्रिज रखने में आपकी मदद करता है दोस्तों अगर आप संत्रा का सेवन करते हैं तो यह आपके पाचंतंत को मजबूत बनाने का काम करता है और साथी साथ यह आपको कब्ज जैसी पेड़ समंदी समस्याओं को दूर करने में आपकी काफी मदद करता है इसके अला विटामिन A, विटामिन C, विटामिन E और आइरन जैसे पोशक्ता तो पाए जाते हैं ऐसे में विटामिन्स और आइरन में मौजूद एंटी ऑक्सिडेंट आपके बालों को पोशन देने का काम करते हैं जिसके वज़े से आपके बाल मजबूत और चमकदार बने रहते हैं दोस्तो संत्रे में citric acid पाये जाता है ऐसे में अगर आप रोजाना एक गलास संत्रे के juice का सेवन करते हैं तो इससे आप अपने आपको गुर्दे के पत्री के जोखिम से बचा सकते हैं तो दोस्तो अब आप जान कहें होंगे संत्रे के क्या क्या फायदे हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और अगर आप हमाई चैनल पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा आप हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद